नमस्कार, आज हम लौकी palak ki sabji आपके साथ शेयर करेंगे। तो आइए इस आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम पालक को दो तीन पानी से धुलने के बाद बारीक बारीक काट लेंगे। लौकी को भी छोटे छोटे पीस में काट लिए हैं। अब हम इसमें डालने के लिए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को भी बारीक बारीक काट लिए हैं। ये उड़द की दाल की बरी है, इसकी रेसिपी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक पिंच हींग, नमक स्वाद अनुसार। अब हम सबसे पहले कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद हींग और बरी को डाल के अच्छी तरह भून लेंगे। बरी भुनने के बाद इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को भी डाल के तीन से चार सेकंड के लिए भुनेंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और इसके बाद लौकी जो काट के रखे थे उसको भी डाल देंगे। एक दो मिनट लौकी को इस तरह से खुला ही भुनने के बाद बारीक कटे हुए पालक को भी इसमें डालेंगे। पालक डालने के बाद हम नमक डाल देंगे और उसको ढक देंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। और बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। धीरे धीरे हमारा लौकी और पालक दोनों गल जाएगा। यहाँ पे हम साग की सब्ज़ी को लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं। आप चाहे तो एल्युमिनियम की कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन साग की सब्ज़ी लोहे की कढ़ाई में बनाएँ तो ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इस तरह से देखिए हमारी सब्ज़ी धीरे धीरे गलती जा रही है। अब इसको एक आध दो बार और ढक लेंगे। अब हमारी सब्ज़ी अच्छी तरह पक गई है। अब हम सब्ज़ी को थोड़ा देर खुला ही पकाएँगे। साग की सब्ज़ी को कलची की सहायता से इस तरह से मैश कर दें। इससे सब्ज़ी खाने में और भी स्वादिष्ट लगता है। अब हमारी साग की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। ठंड के मौसम में हरे पत्तेदार ताज़ी सब्जियां खूब मिलती हैं, तो आप इस तरह से सब्जियों को बनाएं और घर के सभी सदस्यों को खिलाएं, क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद सब्जी है। इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। नई रेसिपी के लिए जुड़े रहें। धन्यवाद।